आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
Hello students, तो आज का हमारा क्वेश्चन है, a piece of glass is not visible in a colourless transparent liquid, it is possible because. तो हम बना लेते हैं कि हमने इस कंटेनर के अंदर कुछ लिक्विड को भरा हुआ है, ठीक है। इस लिक्विड में हमने एक ग्लास का पीस डाल दिया, लो हमने एक ग्लास का पीस इसके अंदर डाला हुआ है, और हम क्या बोल रहे हैं कि ये जो ग्लास का पीस है अब विजिबल नहीं है, इनविजिबल हो गया। तो क्यों इनविजिबल हो गया, ऐसा क्या है जो इसको इनविजिबल कर सकता है? तो पहला ऑप्शन है both the materials have same density. तो ये ऑप्शन तो एक्चुअली गलत है यार, ऐसे बहुत सारे मटेरियल्स हैं जिनकी सेम डेंसिटी होती है, पर ऐसा कभी भी नहीं होता कि हम एक के अंदर दूसरे को डाल दें तो वो गायब हो जाए, इनविजिबल हो जाए, ठीक है। अगर यहाँ ऑप्टिकल डेंसिटी लिखा होता तो अलग बात थी, इस बात का ध्यान रखना, ऑप्टिकल डेंसिटी लिखा होता तो अलग बात होती, बट यहाँ ऑप्टिकल डेंसिटी नहीं लिखा। सेकेंड है both the materials are colourless. देखो ये तो एक्चुअली सिर्फ एक कंडीशन है जो ज़रूरी है, बट ऐसे बहुत सारे कलरलेस मटेरियल्स हैं जिनको एक दूसरे में डाल दिया जाए तो वो इनविजिबल नहीं होते। एग्जाम्पल के लिए हम ट्रांसपेरेंट वाटर ले लो और इसके अंदर कोई ट्रांसपेरेंट सा ग्लास डाल दो, पर हर ग्लास अपने आप गायब नहीं हो जाता, ज़्यादातर ग्लास तुम्हें दिख जाएंगे। तो इसका मतलब ये ऑप्शन भी करेक्ट तो नहीं है। तीसरा है both the materials have same refractive index. ये ऑप्शन कुछ दमदार है, क्योंकि समझो जरा, मैं इस चीज़ को इधर बाहर बना के दिखाता हूँ, ठीक है। ये पीस ऑफ ग्लास मैंने ऐसे डाला इसके अंदर और बाहर जो है वाटर है। अगर कोई लाइटर यहाँ जा रही है तो पहली चीज़ तो ये, ये कलरलेस ट्रांसपेरेंट लिक्विड है, लिक्विड मतलब जो हमने ग्लास डाला वो भी कलरलेस है, ट्रांसपेरेंट है, जो लिक्विड है वो भी ट्रांसपेरेंट है, तो यहाँ लाइट का रिफ्लेक्शन तो होगा नहीं। तो हमारी आइज़ को पता कैसे चलता है कि रास्ते में कोई चीज़ है अगर लाइट का रिफ्लेक्शन ही ना हो? हमारी आइज़ ये पता कर लेती हैं कि लाइट के पाथ में कोई चेंज आ रहा है, यानी कि रिफ्रैक्शन जैसा फिनोमिना दिख रहा है। अगर उसे ये फिनोमिना दिख जाता है तो वो बोलता है कि मटेरियल्स जो हैं, सॉरी, यहाँ रास्ते में कोई मटेरियल आ जाता है। तो कैसे पता किया जाए कि यहाँ पे मटेरियल को इनविजिबल बनाना है हमें, कैसे कर सकते हो इनविजिबल? कि यहाँ से जो लाइट रहे वो एकदम स्ट्रेट पास कर जाए। अगर बिल्कुल स्ट्रेट पास कर जाएगी तो हमारी आई नहीं बता पाएगी कि यहाँ रास्ते में कोई चीज़ रखी थी, और कोई लाइट यहाँ जाए पर रिफ्रैक्ट ना हो, इसका एक ही कंडीशन है, बाहर का और अंदर का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स एग्जैक्टली सेम होना चाहिए। तो ये तो अपना ऑप्शन हो गया, सी इज करेक्ट ऑप्शन। अब लास्ट वाला है, light moves with different speed in two different mediums involved. तो यार ये तो इन्फॉर्मेशन है ना कि लाइट दो डिफरेंट स्पीड्स के साथ ट्रैवल करती है इन दोनों मीडियम में और इसी के कारण रिफ्रैक्शन होता है। इसका डायरेक्टली विजिबल होने या ना होने से कोई लेना देना नहीं है। ठीक है, तो आई होप सबको क्वेश्चन क्लियर हो गया होगा। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Good luck.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।